Hello friends, recipe Pitara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएँगे मेथी के पत्तों और आलू से साग। आप इसे साग या सब्ज़ी कुछ भी कह सकते हैं, क्योंकि यह साग और सब्ज़ी दोनों का मिक्स है। तो मेथी के पत्तों की साग बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन को गरम करते हैं। पैन मोटी तली का होना चाहिए, क्योंकि साग में बिना पानी डाले हमें पकाना है। और पैन गरम हो जाए तो उसमें दो से तीन चम्मच तेल डाल देंगे। तेल गरम हो चुका है, आधा चम्मच जीरा डाल देंगे और पाँच से छः हरी मिर्च को मैंने छोटा छोटा कट कर लिया है, उसे डाल देंगे। हरी मिर्च को आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, जितना भी आप खाते हो थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा कर सकते हैं। और हमने 200 ग्राम आलू को चौकोर आकार में सब्ज़ी की तरह काट लिया है और धो करके साफ़ पानी से अच्छे से रख लिया है। तो तेल गरम हो चुका है अच्छे से और हरी मिर्च और जीरा भी चटक चुके हैं। तो अभी हमें आलू को डाल करके दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भूनना है। तो आलू को भूनते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं और अभी हमें इसमें एक बड़े साइज़ का प्याज है हम और हमने प्याज को लंबे आकार में काट करके ले लिया है। तो प्याज को डाल देते हैं। प्याज पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो ही डालें, अगर आप नहीं चाहते हैं तो प्याज को स्किप भी कर सकते हैं। तो प्याज को भी हमें डाल करके एक बार फिर से दो से तीन मिनट के लिए आलू और प्याज को भुनना है। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं और आलू और प्याज भी देखिए भुन चुके हैं। तो अभी हमने ढाई सौ ग्राम मेथी के पत्तों को लिया था। तो पत्तों को धो करके साफ़ पानी से और काट करके ले लिया है। जब भी हम मेथी के पत्तों को आलू के साथ बना रहे हों तो इसमें हमें अन्य कोई साग ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती है, जैसे कि पालक, बथुआ, सरसों या कुछ भी। बस हम आलू और मेथी के पत्तों को बना करके टेस्टी सब्ज़ी तैयार कर सकते हैं। तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है हमने और सब्ज़ी के साथ अच्छे से मिक्स करना है। तो ढक कर के एक से दो मिनट के लिए और पका लेते हैं ताकि आलू आधा से ज़्यादा पक जाएँ, क्योंकि हमें इसमें पानी नहीं डालना है। तो तो दो से तीन मिनट हो गए हैं और आलू भी लगभग पक चुका होगा तो चेक कर लेते हैं। तो एक पिंच इसमें हींग भी हम डाल देते हैं। हींग भी पूरी तरह से ऑप्शनल है, फिर भी हींग डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो देखिए आलू भी लगभग पक चुका होगा। अभी हमें इसमें मेथी के पत्तों को ऐड कर देना है। ध्यान रहे मेथी के पत्तों को बिना काटे ही पानी से अच्छे से धो लें। धोने के बाद ही पत्तों को काटें। तो देखिए मेथी के पत्तों को हमने डाल करके अच्छे से आलू के साथ मिक्स कर देना है और मीडियम टू लो फ्लेम पर साग और आलू को पकने तक पकाना है। आप अगर चाहें तो इसमें टमाटर भी ऐड कर सकती हैं। यदि आपको पसंद हो तो।
साग के डालने के दो से तीन मिनट के बाद टमाटर को भी डाल करके साग और आलू के साथ मिक्स करके अच्छे से पका लें। इस साग को बनने में कम से कम 20 से 25 मिनट का टाइम भी लग सकता है। तो अब भी देखिए हल्का हल्का पानी हो रहा है आलू में तो पानी को भी सूख जाने देंगे अच्छे से। तो साग को आप ढक कर के भी पका सकते हैं और बीच बीच में चलाती रहें। छः से सात मिनट का टाइम और भी लगेगा अभी साग को बनाने में। चूँकि साग को हम मीडियम टू लो फ्लेम पे बना रहे हैं, इसलिए टाइम थोड़ा ज़्यादा लग रहा है। तो अभी देखिए पानी भी सूख गया है और साग लगभग बन करके रेडी हो गया है। तो इस तरह से मेथी के पत्तों का साग बना करके आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। और यह साग की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में पड़े हुए बेल आइकन की घंटी ज़रूर दबाएँ ताकि मेरे वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच सके। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।